तेईस वर्षों बाद एक बाबा पकड़ा गया है। बाबा ने हत्या किया था तेईस साल पहले और बन गया साधु। साधु बनकर के ज्ञान बांटता था, वैराग्य की शिक्षा देता था। भक्त लोग बड़े मनोयोग से उसको सुनते थे। श्री राम नाम से लेकर के राधा रानी की बात करता था। राधे राधे राधे, बरसाने वाली राधे। अब आप समझ गए होंगे बाबा कहाँ रहता था। बाबा ब्रज चौरासी कोस में चार धाम निजग्राम, वृंदावन और मधुपुरी, नंदगांव बरसान। नंदगांव में बाबा पकड़ा गया है। तेईस वर्षों, बाईस साल तक बाबा को कोई जान नहीं पाया रहता कहाँ है। और पुलिस भी गजब की है भैया, उस पुलिस को सलूट जिसने बाबा को बाबा बनकर के पकड़ा। यानी बाबा को पकड़ने के लिए चार चार पुलिसकर्मी निकले और तीन तो साधु हो गए। साधु होकर के पूरा तिलक मुद्रिका लगाए, रामनामी दुपट्टा डाले, भजन करना सीखे, झाल बजाना सीखे मंदिर में जाकर के, और पूरे ब्रज को छान मारा। मथुरा, वृंदावन, बरसाना, गोकुल, नंदगांव, तब जाकर के बाबा मिला। बाबा को देख करके कोई कहेगा ही नहीं कि यह बाईस तेईस साल पहले 302 की हत्या भी किया होगा, 302 का मुलजिम होगा। अपराध दर्ज हुआ। हम बताते हैं बाबा कौन है। फिलहाल बाबा पकड़ के गया और कोर्ट में पेश हुआ, कोर्ट ने उसे जेल भेज दिया। बाबा का मामला क्या है? बाबा का, बाबा ने नाम भी बदल दिया। बाबा का नाम था पद्म उर्फ, उर्फ राकेश। और बाबा हत्या करने से पहले चाय पकौड़ी की दुकान खोला था। बड़ी टेस्टी चाय बनाता था और लोग वहां चाय पीते थे। उसी बीच बाबा का प्रेम संबंध हो गया एक युवती से। बाबा उड़ीसा का रहने वाला था और उड़ीसा से गंजाम जिले से वह चला गया था सूरत में। सूरत की एक कॉलोनी में जाकर के वह चाय पकौड़ी की दुकान खोल दिया और काफी उसकी दुकान चल पड़ी। लोग वहां चाय की चुस्की लेते थे और बाबा को बड़ा तजुर्बा था। चलिए भैया, उसके बाद प्रेम प्रसंग बढ़ा। बढ़ने के बाद एक युवक आया जो उस युवती का मुंह बोला भाई बताया जाता है, नाम था उसका विजय। विजय ने आपत्ति किया। बाबा को लगा कि यह बीच में रोड़ा बनेगा, तो बाबा ने उसका काम तमाम कर दिया।
302 कर दिया, यानी उसकी हत्या कर दिया, विजय की हत्या कर दिया पद्म उर्फ राकेश ने। हत्या करने के बाद वह गया उड़ीसा अपने गांव, गांव जाकर के फिर फरार हो गया। गांव वालों को भी नहीं पता लगा कि पद्म कहाँ गया, मर गया कि जिंदा है, जेल में गया कि बाहर है, कहीं किसी को अता पता नहीं लगा। पद्म इधर आया और चरण दबाने लगा। मथुरा आया सबसे पहले। तो <clears throat> अगर मथुरा वृंदावन और वहां जाएंगे आप ब्रज चौरासी में, तो आप इतने मठ मंदिर हैं कि वहां मुश्किल हो जाएगा किसी का पता करना। यदि आप काशी में चले जाएं तो काशी में तो गली गली में पाँच पाँच दस दस बीस बीस मंदिर है, छोटे मंदिर बड़े मंदिर इस तरह से, तो वहां भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा किसी का पता करना। तो अब बाबा आ गया मथुरा में। मथुरा से फिर चरण दबाना शुरू किया। एक कहावत है कि पांव दबा के हुए संत, पांव दबा के हुए संत और गला दबा के बने महंत। गला दबाने के बाद महंत हो जाते हैं। तो बाबा ने सेवा किया और सेवा करने के बाद फिर बाबा एक पीठ पर कब्जा कर लेता है। बाबा को हुनर था ही। फिर बाबा के भक्त भी हो गए, चारों तरफ से देश के कोने कोने से भक्त आने लगे। इधर गुरु पूर्णिमा पर काफी भीड़ होने वाली थी बाबा के आश्रम में। इधर चार लोग, एसआई सहदेव, जनार्दन, हरिचरण और प्रधान आरक्षी अशोक, यह लोग गुजरात के सूरत से आते हैं। पता करते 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 पहले तो साधु बन जाते हैं, साधु बन करके तिलक मुद्रिका लगा करके खोजते हैं। खोजते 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 पहुंच गए बाबा के आश्रम पर। बाबा के आश्रम पर कैसे पहुंचे? बाबा को धीरे धीरे चस्का लग गया कि सभी बाबा यूट्यूब पर डालते हैं अपना, तो हम भी डालेंगे। और बाबा हो गया था गौरी गंगा दास, नाम भी बदल गया। जैसे जो भी बाबा होंगे तो उनका नाम बदल दिया जाएगा। अब बाबा भजन कीर्तन करने लगा, बाबा की शोहरत बढ़ने लगी। यह लोग भी वहां पहुंचते पहुंचते पहुंच गए। बाबा का पता किया तो बाबा पता किया कि बाबा यही है। बाबा ने एक नई मोबाइल ले लिया, मोबाइल से अपने एक रिश्तेदार के यहाँ उड़ीसा बातचीत करने लगा। पुलिस के अनेकानेक सूत्र हैं, किसी तरह से पुलिस ने पता कर लिया और कई दिन तक मठ मंदिर की खाक छानते हुए आखिर गुजरात की पुलिस बाबा के आश्रम में पहुंच गई। बाबा के आश्रम में एंट्री कैसे मिलेगी? पहले फल फ्रूट ले गए, कुछ चढ़ावा किया, बाबा को कुछ अंग वस्त्रम दिया और बाबा खुश हुए तो बाबा का पैर दबाना शुरू किया। पांव दबाना ही पड़ेगा बाबा के गले तक पहुंचने के लिए। कानून का फंदा गले तक कैसे पहुंचेगा, उसके लिए तो यह सब कुछ करना पड़ेगा। बहरहाल पाँव वाँव दबाया, उसके बाद बाबा खुश हुए और खुश होकर के धीरे धीरे सब कुछ पता लग गया। और पता लगने के बाद पद्म उर्फ राकेश जो गौरी गंगादास बना था, उसे दबोच लिया और दबोच करके गुजरात पुलिस ले गई उसे अपने साथ। और फिर कानून का जो 302 का मुकदमा पंजीकृत हुआ था, गुजरात एक ऐसा राज्य है, पहले इस तरह की आपराधिक घटनाएं नहीं होती थी, बहुत कम होती थी। मैंने भी एक थाने का वीडियो डाला था, थाने पर मैंने पूछा कि एक साल में 302 के कितने अपराध हुए हैं, तो देख करके बताया कि 302 तो नहीं हुआ साहब। हमने कहा लूट, हत्या, राहजनी, छिनैती कहीं भी नहीं होता। हमने कहा तब थाना क्यों खुला है, किस तरह के अपराध आते हैं? चोरी होती नहीं, हत्या होती नहीं, लूट वूट होता ही नहीं, तो कौन से अपराध होते हैं? तो कहा कि साहब जो लड़का लड़की भाग जाता है घर से ना, तो उसी का होता है, बाद में लोग कंप्रोमाइज कर लेता है, शादी वादी हो जाता है, ऐसे बताया लोगों ने। बहरहाल गुजरात में 2001 में सूरत में इस तरह की जो हत्या हुई थी, गुजरात पुलिस को बधाई कि अब तक यह क्लोज नहीं किया था, यह मामला अभी भी प्रचलन में था और बाबा को पकड़ा और बाबा 302 का जो मुलजिम था अब जा रहा है जेल और अब उसको होगी सजा, अगर जल्दी सुनवाई हो गई, नहीं तो बाबा को आप देख ही रहे हैं दाढ़ी वाड़ी बढ़ा करके उम्र के एक तरह से अंतिम पड़ाव में है। तो भैया तीन छुपाए ना छुपे, चोरी हत्या पाप। मैं हूं brajbhushana Dubey, विनम्रता के साथ सभी आत्मीय दोस्तों को सादर प्रणाम।